हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने प्लेटफॉर्म टीचिंग जंक्शन पे। दोस्तों, एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, शिक्षक भर्ती फर्जीवाड़ा, जहाँ पर 18-18 लाख में पेपर बिक रहे हैं, ज्वाइनिंग लेटर्स बिक रहे हैं, परीक्षाओं में पेपर बिक रहे हैं। तो ये सब क्या देखने को मिल रहा है? अगर शिक्षक भर्तियों की बात करें, वैसी इतनी दुर्दशा है शिक्षक भर्तियों को लेकर के, और ऐसे मामले सामने निकल के आते हैं, और इस पर क्या ही बोला जाए, क्या बताया जाए, इस पर आप लोगों के बारे में, आप लोगों के जहन में कई सारे क्वेश्चन इसको लेकर बनते होंगे कि आखिर ये माजरा क्या है। तो आइए इसको हम जानने का प्रयास करें क्या है ये, और इस पर हम बात करेंगे। आज हम ये भी बताएंगे कि UP में शिक्षक भर्ती जो एलटी ग्रेड की चाहे हम बात करें, चाहे टीजीटी पीजीटी की, इनकी परीक्षाएं कब से शुरू हो जाएंगी, और सारी चीजों पर आज हम देख लेते हैं। देखिए, शिक्षक भर्ती के फर्जीवाड़ा 18-18 लाख में बिके थे पेपर, नियुक्ति पत्र तक बिक गए थे, सच्चाई आई सामने। ये आप देख सकते हैं, इतनी बड़ी न्यूज जब निकल के आती है तो यहाँ अभ्यर्थी इतने ज्यादा परेशान होते हैं इन मुद्दों को लेकर के कि शिक्षक भर्तियां तो वैसे UP में बात करें, हर स्टेट लेवल पे बात करें, शिक्षक भर्तियों की हालत तो वैसे ही खराब है, और ऐसी परिस्थितियां जब निकल के आती हैं तो इन पे क्या कहा जाए और कैसे इस पर अपनी ओपिनियन रखी जाए। ये न्यूज आप देख सकते हैं, न्यूज की कटिंग है। यहाँ आप देखिए, शिक्षक भर्ती फर्जीवाड़ा, 18-18 लाख फॉर्म बिके थे, पीजीटी टीजीटी के लिए नियुक्ति पत्र। देखिए, हमारे लाखों लाख अभ्यर्थी साथी तैयारी भी कर रहे हैं और इस बात का वेट भी कर रहे हैं कि टीजीटी पीजीटी के एग्जाम कब शुरू होंगे, और ऐसी कुछ खबरें निकल के आना अपने आप में एक शौकीन अगर न्यूज रखता है। 8-8 लाख एडवांस दे चुके थे, कई और जिलों में फर्जीवाड़ा होने की संभावना। देखिए, प्रयागराज से ये न्यूज निकल के आ रही है, आप यहाँ देख सकते हैं कि क्या माजरा आखिर है। शिक्षक की नौकरी पाने के लिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जिसे आप पीजीटी कहते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जिसे आप टीजीटी कहते हैं, 2021 में फेल होने वाले 9 अभ्यर्थियों ने 18-18 लाख रुपए में नियुक्ति पत्र खरीदा। इन अभ्यर्थियों से भर्ती माफिया ने 8-8 लाख रुपए एडवांस में लिए और बाकी 10-10 लाख काम होने के बाद आप देख सकते हैं नियुक्ति पत्र लेने के बाद की बात करी है। इनके खिलाफ 29 अप्रैल को कानपुर की करनैलगंज थाना में मुकदमा दर्ज हो गया है और ऐसे लोगों पर सख्त कार्यवाही करनी चाहिए। भाई, ऐसे लोगों पर अगर कार्यवाही नहीं होगी तो हमारे साथी जो मेहनत से प्रिपरेशन कर रहे हैं, टीचिंग एग्जाम की तैयारी में लगे हैं, उनका आखिर क्या होगा। और मैं बात करता हूं, अगर UP में ऐसे लोगों से सुने, लोग कहते हैं 15 लाख, 18 लाख, 12 लाख में वो सिलेक्शन कराते हैं, ज्वाइनिंग कराते हैं, तो ऐसे लोग कब तक चलेगा, ऐसे कब तक चलेगा। और ऐसे कई सारे मुद्दे सामने आते हैं, चाहे टीचर एग्जाम की बात करें, टीचिंग एग्जाम से लेकर हो, सीटेट के एग्जाम में भी पेपर लीक के मामले सामने आ रहे हैं, कई सारी ऐसी परीक्षाएं हैं। देखिए, अभी कल ही की न्यूज थी कि नीट परीक्षा में भी लीक के मामले सामने आए और ट्विटर पे भी ट्रेंड हुआ। तो इसको लेकर के मन बड़ा आहत होता है कि जो तैयारी कर रहे अभ्यर्थी हैं, हम शिक्षक साथी जो भी आपको पढ़ा रहे हैं, आपके लिए गाइडेंस दे रहे हैं, इस प्लेटफॉर्म से आपकी क्लासेस ले रहे हैं, तो ऐसी खबरें सुन करके लगता है कि कैसे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन है और कैसे शिक्षक भर्तियां इतनी प्रभावित हो रही है। टीजीटी पीजीटी के जो अभ्यर्थी पूरे साल 2 साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं या वेट कर रहे हैं, उनकी परीक्षाएं कब होंगी, आपके जहन में बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और इसको लेकर मैं आपको यहाँ से क्लियर करना चाहूंगा कि जो टीजीटी पीजीटी के एग्जाम है, अगर इनकी हम बात करें तो टीजीटी पीजीटी के एग्जाम आपके चार जून, चार जून को लोकसभा चुनाव का फाइनल हो जाएगा और आपकी ये परीक्षाएं अगर हम बात करें जुलाई, जून के लास्ट जुलाई से बड़ी तेज पकड़ेगी शिक्षक भर्तियों को लेकर, तो आपकी जुलाई तक परीक्षा होने की पूरी पूरी संभावना रखता है कि टीजीटी पीजीटी में जो आगामी जो आपकी परीक्षा है 2021 की भर्ती थी उसमें आपकी एग्जाम जो है जुलाई तक होने की पूरी पूरी उम्मीद रखते हैं, ठीक है। और पूरी कोशिश है परीक्षाएं आपकी होंगी, तो आप सभी अपनी तैयारी करते रहिए, इस प्लेटफॉर्म से जुड़े रहिए, शेयर कर दो अपने उन सभी फ्रेंड्स के साथ जो भी अगर ऐसे कोई काम कर रहे हैं, 15 लाख 18 लाख की बात करते हैं, तो उन्हें जरूर आप पूछिए कि ऐसी क्या व्यवस्था और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि लाखों लाख अभ्यर्थी जो मेहनत कर रहे हैं, जो एक मिडिल क्लास फैमिली से आ रहे हैं, अगर 15 लाख 18 लाख देना है तो आप कुछ काम करिए, बिजनेस करिए। भाई आप शिक्षक वैकेंसी, टीचिंग वैकेंसी में क्यों आ रहे हैं और यहाँ पर आप 15 लाख 18 लाख देके क्या करना चाह रहे हैं, है ना। यहाँ पर ज्वाइनिंग इस तरीके से कैसे कोई ले सकता है और कैसे उन बच्चों के साथ अन्याय हो रहा है जो मेहनत से केवल तैयारी कर रहे हैं, जो एक मिडिल क्लास फैमिली से आ रहे हैं, जो एक बड़ी होप रखते हैं कि उनका सिलेक्शन होगा, वो मेहनत कर रहे हैं। तो बस यही कहना चाहेंगे इस प्लेटफॉर्म से कि आप सभी साथी इस सेशन को शेयर कर दो उन सभी फ्रेंड्स के साथ जो भी आगे टीचिंग एग्जाम से जुड़े एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, और आए दिन हम आपके जो भी मुद्दे हैं उसको जरूर उठाते रहते हैं, बात करते रहते हैं। या आपको इस प्रिपरेशन सारे शिक्षक भर्ती की तैयारी भी इस प्लेटफॉर्म से आपको देखने को मिल रही है। मैं और मेरे पूरी टीचर्स की टीम आपके लिए हमेशा डेडिकेटेड रहते हैं। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आज की अपनी वाणी को हम विराम देंगे और आपको ये सेशन कैसा लगा नीचे कमेंट्स में जरूर बताइए। आप इस व्यवस्था को लेकर क्या चिंतित हैं, क्या सोचते हैं, आपकी अपनी विचार क्या है, नीचे कमेंट्स में हमें लिखकर बता दें, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much to everyone, thanks for watching my video. जय हिंद, जय भारत।